हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम करेंगे चर्चा आपके साथ इस कार्यक्रम में केतु ग्रह के राशि परिवर्तन की चर्चा है और केतु ग्रह जो है अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। अब साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि राहु और केतु जो हैं ज्योतिष में या लगन चार्ट में जब होते हैं या किसी भी कहीं पर भी, ये चाहे ये नवांश में हो, चाहे लगन भाव में हो, चाहे चंद्र लगन में, चाहे सूर्य उसमें हो लगन चार्ट में, लेकिन इनकी जो स्थिति होती है वो बिल्कुल एक दूसरे से ये समसप्तक होते हैं, एक दूसरे से साथ में घर में बैठे होते हैं। यानी कि अगर इसको हम थोड़ा दूसरे तरीके से कहें तो ये 180 डिग्री एंगल पर रहते हैं राहु और केतु एक दूसरे से हमेशा, और ये हमेशा वक्री स्थिति में ही रहते हैं, ये हमेशा उल्टी ही चाल चलते हैं। अब क्योंकि केतु ग्रह अपनी मित्र राशि तुला में चल रहे हैं पिछले डेढ़ वर्षों से और अब इनका राशि परिवर्तन होना है, तो कायदे में तो इनको वृश्चिक राशि में जाना चाहिए, लेकिन नहीं, क्योंकि राहु और केतु हमेशा उल्टी ही चाल चलते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, अब अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। तो किस तारीख को कर रहे हैं? ये कर रहे हैं 30 अक्टूबर सन 2023 दिन सोमवार, तिथ होगी द्वितीया यानी कि दौज। उस दिन ये अपना राशि परिवर्तन करके अपनी मित्र राशि तुला से निकलेंगे और अपनी सम राशि कन्या में करेंगे प्रवेश, और ये फिर वहां पर 18 मई 2025 तक बने रहेंगे, पूरे डेढ़ वर्ष रहेंगे अब ये कन्या राशि में 30 अक्टूबर 2023 से लेकर के। तो साथियों, जब ये डेढ़ वर्ष रहेंगे अपनी सम राशि कन्या में, तो हम जो हमारे आप 12 लगन राशियों के जातक हैं, मित्र हैं, उनके ऊपर केतु का किस प्रकार का प्रभाव दिखाई देगा अगले डेढ़ वर्षों तक, इसकी चर्चा हम इस कार्यक्रम के दौरान अब आपसे करने जा रहे हैं। तो साथियों, सबसे पहले आपको यह भी बता दें कि वैसे तो केतु जो हैं, यूं तो इनकी जो इनको जो संज्ञा दी है वो एक पापी और क्रूर ग्रह की है। इनको पापी ग्रह भी माना गया है, इनको क्रूर ग्रह भी माना जाता है। इनकी कोई अपनी राशि नहीं होती है, ना राहु की होती है ना केतु की होती है। ये जिस राशि में बैठ जाते हैं उसी ही राशि से संबंधित अच्छे और बुरे परिणाम ये जातकों को दिया करते हैं, जैसी वहां पर इनकी स्थिति होती है।
तो प्रिय साथियों, अब ये क्योंकि कन्या राशि में हमने बताया कि आप ये रहेंगे डेढ़ वर्षों तक, आप, आपको यही हम कह रहे थे, तीस अक्टूबर से लेकर अठारह मई 2025 तक रहेंगे ये। तो आप सभी बारह लगन राशियों के जातक जो हैं, मेष लगन राशि से लेकर के और मीन लगन राशि तक, उनको केतु के द्वारा किस प्रकार के प्रभाव देखने में आएंगे, इसकी चर्चा हम आपसे कर रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो हमारे मेष लगन राशि के मित्र हैं उनके विषय में, यानी कि जिनका एरीज असेंडेंट बनता है उनके विषय में। तो साथियों, जैसा मैंने कहा कि मेष लगन राशि के जो हमारे मित्रगण हैं उनके विषय में बात करेंगे और जानेंगे कि केतु जो है अगले डेढ़ वर्षों तक आपको किस प्रकार के रिजल्ट्स ट्रांजिट में कन्या राशि में रहते हुए देंगे। तो साथियों, ये आपके चार्ट में मेष लगन राशि के जो जातक हैं, आपके चार्ट में केतु जो हैं वो छठे भाव में रहने वाले हैं, यानी कि कन्या राशि आपकी वहाँ पर छठे भाव में है, सिक्स हाउस में है, वहाँ पर केतु रहेंगे डेढ़ वर्षों तक। प्रिय साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि आप मेष लगन राशि के जो जातक हैं अपने स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर केतु रह करके आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करेंगे। तो आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपनी दिनचर्या का ध्यान रखें, अपने खान पीन का ध्यान रखें और समय समय पर अपना मेडिकल चेकअप भी अवश्य कराते रहें। दूसरी बात वो ये है, अपने शत्रुओं से सावधान रहें, विरोधियों से सावधान रहें, विरोधी भी आपके लिए परेशानियां खड़ी करेंगे। और यदि कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई लीगल एक्टिविटीज़ आपकी चल रही है, उसमें भी बहुत सावधानी से और अच्छे अच्छे एक्सपर्ट से सलाह लेकर के आप काम करें। और कहीं पर भी कोई कानूनी वैसे भी कोई प्रक्रिया है, उससे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी बहुत पूरे स्टडी करके, पूरे देख करके तब आप सिग्नेचर वगैरह करें। किसी के गुड फेथ में सिग्नेचर ना कर दें, वरना आपके साथ कुछ एक तरीके से चीटिंग हो सकती है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। आगे बात करेंगे वृषभ लगन राशि के जातकों के विषय में। वृषभ लगन राशि के जो स्वामी हैं वो शुक्र हैं और केतु के मित्र हैं, लेकिन केतु जो हैं कन्या राशि में रहेंगे आपके चार्ट में पंचम भाव में। यहां पर रह करके छात्रों के लिए थोड़ी सी समस्या बनेगी और वो इस समस्या ये समस्या रहेगी, इस प्रकार की समस्या बनेगी कि भाई अगर आप पढ़ेंगे तब तो कुछ सामान्य से मध्यम रिजल्ट्स आपको आप अचीव कर पाएंगे अपने एजुकेशन से रिलेटेड। और यदि आपने आलस किया पढ़ाई को लेकर के या अपनी एजुकेशन को, अपनी स्टडी को इग्नोर करते रहे तो तो निश्चित रूप से फिर आपके रिजल्ट्स तो फिर इफेक्टेड होने ही होने हैं। तो यहाँ पर मैं विशेष तौर पे वृषभ लगन राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि आप कृपया अपनी पढ़ाई पर ही ध्यान अधिक से अधिक दें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, उतने ही आसानी से आपको रिजल्ट्स अचीव आप कर पाएंगे। दूसरी बात, <clears throat> जो लोग व्यापार में हैं या रोजगार में हैं वे भी थोड़ा सा कंफ्यूज रहेंगे। कोई बड़ा डिसीजन अगर उनको लेना पड़ता है या कोई निर्णय लेना पड़ता है या किसी निष्कर्ष पर पहुंचने की ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पर वो भी थोड़ा कंफ्यूज रहेंगे। यानी कि उनको अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस नहीं होगा कि जो निर्णय वो ले रहे हैं क्या वाकई ये निर्णय बहुत ही एक तरीके से उनके लिए ये मील का पत्थर साबित होगा, उनको आने वाले दिनों में इसके अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इसको लेकर के उनको मन में डाउट रहेगा और निर्णय लेने में भी। लेकिन अगर ऐसी बात है और आपको निर्णय लेने पड़ते हैं तो आपके लिए बेहतर यही रहेगा कि आप अपनी टीम के साथ डिस्कस करके ही कोई निर्णय लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही जो आपके मित्र हैं वो आपके साथ तो दिखाई देंगे खड़े हुए, लेकिन अंदर से वो आपके साथ नहीं होंगे। ऊपर से आपको ऐसा महसूस होगा कि मित्र आपके अपने साथ हैं, लेकिन वो मित्र जो हैं मौका लगते ही आपकी पीठ मुड़ते ही आपकी बुराई भी करेंगे। तो ऐसे मित्रों से भी आपको थोड़ा सावधान रहना है। आगे बात करेंगे मिथुन लगन राशि के जो हमारे जातक हैं, जिनका जेमिनी असेंडेंट है, मिथुन राशि के स्वामी बुध हैं और बुध जो हैं केतु के सम हैं। तो साथियों मैं आपसे बताना चाहता हूं कि <clears throat> केतु जो हैं वो फोर्थ हाउस में रहेंगे अगले डेढ़ वर्षों तक, 30 अक्टूबर से लेके और अगले डेढ़ वर्षों तक। जब ये यहाँ पर रहेंगे तो इनके यहाँ रहने से एक तो जो आपको मिलने वाली सुख सुविधाएं हैं, निश्चित रूप से अगर हम कहें तो थोड़ी बहुत उसमें कसर या कमी का एहसास आपको ये करवाएंगे केतु। और अपनी माता के साथ रिलेशन आप अच्छे रखिएगा, कोशिश करें कि आपके रिलेशन अच्छे रहें, माता के साथ आपका व्यवहार अच्छा रहे और माता के साथ थोड़ी इस बात की संभावना अधिक बन रही है कि कहीं आपके उनके साथ वैचारिक मतभेद या आपका उनके उनके प्रति आपका जो झुकाव है वो कम हो। तो इस प्रकार जो है अपनी माता का सम्मान करें और उनके हो सकता है कि उनको कोई शारीरिक कष्ट भी हो, उसको लेकर के भी आप परेशानी आपको उठानी पड़ सकती है। तो यहाँ माता के से संबंधित चीज़ों को लेकर के थोड़ी सी परेशानियां दिखती हैं। इसी प्रकार से ससुराल पक्ष जो है, ससुराल पक्ष से ले से भी थोड़ी बहुत आपको समस्या बन सकती हैं, कुछ शिकायतें रह सकती हैं अगले डेढ़ वर्षों तक। अब बात करेंगे आगे कर्क लगन राशि के जातकों के विषय में, यानी कि जिनका कैंसर असेंडेंट है। तो साथियों आपके चार्ट में कर्क राशि के जो जातक हैं, कैंसर असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं, जिनका स्वामी जो है चंद्रमा है कर्क राशि के, तो आपके चार्ट में केतु जो है वो थर्ड हाउस में है। यहां रह करके देखिए, ये जब केतु यहां आते हैं तो व्यक्ति को आलसी बनाते हैं, और थोड़ा रोग और तकलीफ भी दे, देंगे ये। तो आपको अपने रोग और तकलीफ ना हो उनका ध्यान रखें और उसके लिए क्या चीज़ें आप अपने जीवन में फॉलो कर सकते हैं वो ज़रूर करने की कोशिश करें। और ये आपके अंदर एक तरीके से स्वभाव जो है आपका वो आलसी स्वभाव बनाएंगे, और अगर आलसी स्वभाव हो जाता है तो हम अपने कर्म नहीं कर सकते सही ढंग से, और जब सही तरीके से कर्म नहीं करेंगे तो परिणामों की प्राप्ति कैसे होगी। तो यहाँ पर कोशिश आपको यही रखनी है कि किसी भी तरह से आप अपना आलस्य को त्याग दें, अपना कर्म पर कर्म प्रधान अपना मानसिकता बनाएं और कर्मों पर ही अपने फोकस करें। अगर आप चाहते हैं कि भाग्य भी साथ दे और आपके परिणाम भी आपके अनुकूल प्राप्त हों। आगे बात करेंगे जो सिंह लगन राशि के हमारे मित्र हैं, जिनका लियो असेंडेंट है, तो सिंह राशि के स्वामी सूर्य होते हैं और आपके चार्ट में केतु जो हैं ये सेकंड हाउस में रहेंगे कन्या राशि में अगले डेढ़ वर्षों तक। यहां रह करके ये आपके एक तरीके से जो परिवार के जो लोग हैं, परिजन जो हैं, उनके साथ ये कुछ ना कुछ आपके मतभेद पैदा करवाएंगे और साथ में आपको कोई ना कोई आंखों से संबंधित या दांतों से संबंधित रोग भी हो सकता है या तकलीफ हो सकती है। तो आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है। थोड़ी सी वाणी भी नम्र रखिएगा, वाणी भी थोड़ी कड़क हो सकती है उस, और वो कड़क भाषा आपकी दूसरों को इसका एहसास होगा कि भाई आप कितनी कड़क भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जहाँ तक हो सके अपनी सॉफ्ट स्पोकन बने ताकि दूसरे लोगों में भी एक अच्छा मैसेज आपकी ओर से जा सके। इसी प्रकार परिवार के अंदर, इसी प्रकार समाज के अंदर। आगे बात करते हैं कन्या लगन राशि के जातकों के विषय में। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं और केतु की बुध के साथ ना शत्रुता है ना मित्रता। और यहाँ पर केतु जो है वो लगन भाव में रहेंगे अगले डेढ़ वर्षों तक कन्या लगन राशि के जातकों के। अब जब ये यहाँ पर डेढ़ वर्षों तक रहेंगे तो इतनी बात तो तय है कि ये व्यक्ति को, आपको कन्या लगन राशि के जातकों को आपके जो विचार हैं काफ़ी धार्मिक रहेंगे। धर्म के प्रति आपकी आस्था रहेगी, आपकी रुचि रहेगी। धार्मिक कार्यों में आप बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना पसंद करेंगे। जहाँ भी कोई इस तरीके के धार्मिक कार्य होंगे, कोई इवेंट होंगे, वहाँ पर भी आप जा करके अपनी इन्वॉल्वमेंट जरूर दर्ज कराएंगे, अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। और विचार भी आपके बड़े अच्छे रहेंगे, शुद्ध रहेंगे, धार्मिक रहेंगे। और जब व्यक्ति के विचार धार्मिक रहते हैं और धर्म के प्रति उसकी आस्था अधिक रहती है तो वो कार्य भी जो भी करता है वो कार्य भी बहुत अच्छे ढंग से ही करता है, अच्छे तरीके से करता है, किसी के साथ जेलसी नहीं करता, किसी के साथ भेदभाव नहीं करता। तो ये केतु आप कन्या लगन राशि के जातकों को डेढ़ वर्षों तक देने जा रहे हैं। अब हम करेंगे चर्चा तुला लगन राशि के जो मित्र हैं हमारे उनके विषय में कि केतु 30 अक्टूबर 2023 से लेकर अगले डेढ़ वर्षों तक आपके चार्ट में द्वादश भाव यानी कि ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे, कन्या राशि में। तो ये किस प्रकार के प्रभाव देंगे? साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि अगर आप दूर दराज की यात्राएँ करते हैं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी सिद्ध नहीं हो पाएँगी। खर्च की भी अधिकता बनी रहेगी, धन का खर्च अधिक मात्रा में होगा और इसी के साथ साथ आपको थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा, जरूर रखना। हालाँकि ऐसी कोई संभावना नहीं है कि जो कोई बहुत अलार्मिंग सिचुएशन क्रिएट हो स्वास्थ्य को लेकर के, ऐसी तो कोई संभावना नहीं है, लेकिन फिर भी समय-समय पर आपको अपने स्वास्थ्य की चिंतन अवश्य करना है, अपनी देखभाल खुद करनी है। स्वास्थ्य का ध्यान, कहने का भाव यह है कि उसका ध्यान रखना है स्वास्थ्य को लेकर के। आगे आपसे बताना चाहेंगे कि देखिए, यूँ तो विरोधी आपके शांत रहेंगे, लेकिन अगर आपने कोई भी ऐसा काम किया तो कोई उनको मौका ना दें। अगर आप कोई मौका देंगे तो निश्चित रूप से उनको अगर मौका मिलेगा तो फिर वो कहीं ना कहीं आपका विरोध कराएँगे ही दर्ज। तो इसलिए आपको ही कोशिश यही रहनी चाहिए कि कोई ऐसा मौका ना दें कि जिससे वो आपका विरोध आपके सामने करें। आगे बात करेंगे वृश्चिक लगन राशि के जातकों के विषय में। तो आप बताना चाहेंगे कि केतु जो है आपके चार्ट में इलेवेंथ हाउस में रहेंगे कन्या राशि में अगले डेढ़ वर्षों तक। तो यहाँ पर रह करके ये जहाँ तक धन के आगमन का प्रश्न है तो धन का आगमन अचानक होगा, अचानक आपको धन का लाभ होगा कहीं ना कहीं से, जिसके विषय में आपको खुद को भी ज्ञात नहीं होगा, मालूम नहीं होगा, और ये धन का अच्छा आप आगमन ये आपके लिए कराएँगे। साथ ही आपके मित्रों की ओर से भी आपको कुछ अच्छी मदद करवा सकते हैं जरूरत पड़ने पर। तो केतु यहाँ पर रह करके आपको अपने जीवन में अगर धन की कमी महसूस हो रही है या धन का अभाव है या धन के आगमन में कुछ कमी है, तो ये केतु जो है अगले डेढ़ वर्षों में धन का अभाव दूर करेंगे आपका। आगे बात करेंगे धनु लगन राशि के जातकों के विषय में, जिनका सेजिटेरियस असेंडेंट बनता है। तो साथियों, आपके चार्ट में केतु दशम भाव में रहेंगे कन्या राशि में। यहां पर रह करके जो भी आप व्यापार कर रहे हैं या अपना रोजगार करते हैं, जो भी करते हैं, कोई भी काम करते हैं, उसमें सामान्य से और मध्यम परिणामों की प्राप्ति ये आपको कराते रहेंगे। लेकिन अचानक कोई ऐसी भी डेवलपमेंट ये करा सकते हैं अचानक कि जिसमें आपकी अचानक तरक्की हो जाए, या कहीं जहां आप ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं नहीं हो पा रहा था, अचानक हो जाए, बिना आपके कहे हो जाए, बिना आपके अप्रोच किए हो जाए, तो ऐसा कोई नया डेवलपमेंट भी केतु आपके करियर में करा सकते हैं। और अचानक कहीं से कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आपको दिलवा सकते हैं। <clears throat> आगे बात करेंगे जो मकर लगन राशि के जातक हैं, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न असेंडेंट बनता है। तो देखिए आपके चार्ट में केतु जो है वो नाइन्थ हाउस में रहेंगे अगले डेढ़ वर्षों तक, तीस अक्टूबर से लेकर अगले डेढ़ वर्षों तक कन्या राशि में। और जब ये यहाँ पर रहेंगे तो निश्चित रूप से जो हायर स्टडीज कर रहे हैं स्टूडेंट्स मकर लगन राशि के, उनके लिए मध्यम से थोड़ा सा ऊपर रिजल्ट्स ये दिलवाएंगे। और मकर लगन राशि के जो टोटल जातक हैं, जिनकी भी मकर लगन है, <clears throat> उनको भी ये समय समय पर भाग्य में साथ एक तरीके से मिलता रहेगा, आपको भाग्य का सपोर्ट मिलता रहेगा। लेकिन अचानक कोई ऐसा डेवलपमेंट भी हो सकता है आपकी लाइफ में अगले डेढ़ वर्षों में कि जिसके लिए आपने सोचा ना हो या जिसकी आपको उम्मीद ना हो। व्यक्ति कई बार कुछ चीज़ें ऐसी छोड़ देता है सोच करके कि ये हमें मिलने वाली नहीं है या हम इसके लिए डिज़र्व नहीं करते। तो केतु कुछ ऐसा ही करवाएंगे आपके भी लाइफ में, मकर लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं। आगे बात करेंगे कुंभ लगन राशि के जातकों के विषय में। <clears throat> देखिए कुंभ लगन राशि के जो जातक हैं, आपके चार्ट में जो केतु हैं वो अष्टम भाव में है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि केतु जब यहाँ रहेंगे तो मान सम्मान तो आपको बराबर मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा परिजनों के साथ मतभेद पैदा हो सकते हैं। और अगर आप रोजगार में हैं तो वहाँ पर भी मान सम्मान आपका बराबर बना रहेगा, या व्यापार कर रहे हैं तो वहाँ भी आपका कारोबार सेटिस्फैक्ट्री तरीके से चलेगा, यानी कि आप अपने व्यापार से भी सेटिस्फाई रहेंगे पूर्ण रूप से। लेकिन यहाँ पर रह करके केतु जो हैं वो आपको शारीरिक कष्ट दे सकते हैं, जिसकी अच्छी संभावना है। और ये कष्ट जो है पेट से संबंधित व्याधियों को लेकर के है, यानी कि आपको जिनको पाइल्स की प्रॉब्लम है उनकी पाइल्स की प्रॉब्लम बढ़ सकती है, या जिनको पेट से संबंधित रोग हैं उनके रोगों में और वृद्धि हो सकती है। तो भाई अपने पेट से संबंधित रोगों का अधिक आपको ध्यान रखना है, या अगर पाइल्स से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं या से सफ़र हो रहे हैं तो भी आपको बहुत सचेत रहना होगा पूरे डेढ़ वर्ष। आगे बात करेंगे मीन लगन राशि के जो जातक हैं उनके विषय में, यानी कि जिनका पाइसेस असेंडेंट बनता है। तो साथियों आपके चार्ट में केतु सेवेंथ हाउस में रहने वाले हैं। तो देखिए आपके अपने जीवन साथी के साथ थोड़े बहुत तनाव रहने की संभावना तो है, लेकिन केतु यहाँ पर होंगे तो थोड़ा सा बीच-बीच में कई दफ़ा ऐसा भी समय आएगा कि भाई चलो शांति से ही बात को सुलझा लेते हैं। केतु यही चाहेंगे कि आपका आप किसी तरह से कंप्रोमाइज़ हो जाए, लेकिन ये बहुत एक तरीके से शॉर्ट टाइम के लिए होगा।
ओवरऑल तो खैर संबंधों में तनाव दिखाई दे ही रहा है वैवाहिक जीवन में, लेकिन आपके विचारों को ये काफ़ी कोशिश करेंगे कि अच्छा रखें, धार्मिक विचार रखें आपके, तो इस प्रकार की संभावना भी बन रही है। और जब विचार धार्मिक होते हैं तो व्यक्ति के कार्य भी अच्छे ही होते हैं उसके द्वारा। तो केतु की यह कोशिश रहेगी कि आप जो भी कार्य करें ईमानदारी से करें और धर्म के प्रति आपकी आस्था रुचि बनी रहे। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह लगन राशियों के जो हमारे जातक हैं उन पर पड़ने वाले प्रभाव की चर्चा जो केतु के राशि परिवर्तन के उपरांत देखने में आ सकती है या जिसकी संभावनाएं अधिक हैं। ये चर्चा आपको पसंद आई है तो आप इसको लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे भी लोग इस इंफॉर्मेशन का बेनिफिट ले पाएँ। और यदि आप ये चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोज़ astrology को लेकर के बनेंगे उन सभी की नोटिफिकेशन और वे वीडियो सीधे आप तक पहुंच पाएँ, तो फिर आप उसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। और साथियों, इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे और अपनी वाणी को भी देना चाहेंगे विराम, और आप सभी मित्रों से भी लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।